मेरट मेरट भारत के उत्रप्रदेश राज में इस्थित एक पुर्शिद्ध शहर है हलो गाइस आज मैं आपको द्खाने वाला हूं मेरट की इंदा सबसे अच्छी जगह और साथ मैं आपको यह भी वताऊंगा आप मेरट कैसे आ सकते हैं आपका मेरट में कुल कितना खर्च होगा और मेरट में वाणने का बैस टाइम क्या है चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं आप कैसे सकते हैं अगर मेरट ड्लियो ऐयरपोर्ट देहली इंटरनेस्टेशन घ्रपोर्ट तक फ्लाट से आ सकते हैं और फिर इगिए 75 किलोमेटर का सफर आप बस, टैक्सी ये ट्रेन से गरके मेरट पहुंच सकते हैं और आपको एक बात और बता दू मेरट में जल्दी जॉक्टर भीमराव अम्बेट कर एरपोर्ट भी स्टार्ट होने वाला है जब ये एरपोर्ट स्टार्ट हो जाएगा तो आप मेरट डारेक्ट फ्लैट से आ सकेंगे तो चलिए अब देख लेते हैं मेरट की दस सबसे अच्छी जगा तो शुरुआत करते हैं नमबर 10 से नमबर 10 सूरजपुन पार्क मेरट का यह पार्क बहुती खुबसूरती के साथ बनाया गया है इसे बनाने में लवक तिन करोड का खड़चक किया गया था तशेरा पर हर साल ब्राई पर अच्छाईगी जीत के लिए यहाँ पर रावड के पुतले को जलाया जाता है और हर साल इसके पास एक मेला भी लगता है परट को को यह पार्क बहुती पशंद है क्योंकि यह पार्क हर्याली से भरा पड़ा है और यहाँ आकर प्रटक सांती महसूस करते हैं नमबर नाइन पर है सहापीर मरूद सहापीर की दरगा का निर्माण नूर जहां ने एक इस्थानी मुस्लिम हजरत सहापीर के समान में करवाया था यह दरगा अपनी विस्ष्ट बास्तोकला के लिए काफी ज़्यादा प्रिशिद्ध है यहाँ पत्रों पर किये गए बहतरी जित्रकारी को देखा जा सकता है कहा जाता है कि नूर जहां ने इस दरगा को सहापीर की मृत्तिव से चौश घंटे पहले ही बनवा दिया था नंबर एट पर है सहीद समारक मेरत में बना सहीद समारक सबसे पुरानी समारकों में से एक है यह समारक सपेद मारवल कब बना हुआ है इसका निर्माड युद्ध में सहीद हुए बारति सिपाईयों को स्रद्धानजली देने के लिए किया गया था सुतरंतता दिबश और गड़तंत दिबश पर बहुत शेयर लोग इस इसमारक पर पहुंचते हैं और देश के लिए अपनी जान देने बालो को स्रद्धानजली देते हैं नमबर सेवन पर है घंटागर मेरट का घंटागर तो सभी जानते हैं लेकिन इस से जोड़े किस से आप साहिद ही जानते होंगे इसकी टिक-टिक करती घड़ी हमेशा लोगों को सही समय पताती रही है एक समय था जब पूरा सहर इस घड़ी की पेंडलों की आवाज पर चलता और थम जाता था इसकी खासियत यह थी कि यह हर घंटे बाद इसके पेंडलों की अवाज 10 किलो मीटर तक जाती थी इस लोगों को समय का पता चल जाता था नमबर 6 पर है Fantasy World Water Park यह Water Park National Highway 58 के किनारे इस देता है इस पार्क में बच्चों और बैसकों के लिए बहुत से पानी के खेल भी हैं इस पार्क में बच्चों के लिए जूले भी हैं और इस पार्क में कुछ स्वादिश्ट इस्थानी और चानिस खाना भी परोसा जाता है यह पार्क परेटन के दस्टी से मेरट का सबसे अच्छा पार्क है अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को चलू सब्सक्राइब करें नमबर फाइब पर है दिगंबर जैन टेंपल यह मंदिर उत्तप्रदेश के मेरट में इस्तेत है जो कि जैन धर्म के लोगों का मुख्य मंदिर है यह भगवान पार्सबनात की साथ विटलंबी मूर्ति बनी हुई है यहाँ पर भगवान महावीर की छेपुटूजी प्रत्म आशर जनक रूप से सुन्दर है मंदिर परिशर को हाली में फिर से बनाया गया है जोगी बहुती अद्वोत है यह मंदिर परटोकों को बहुती जादा आकर्शित करता है नमबर फूर पर है सेंड जोन शर्च सेंड जोन शर्च को इस इंडिया कंपनी द्वारा 1819 से 1821 के पीच बनवाया गया था यह उत्तर वारत का सबसे पुराना चर्च है इस चर्च के पास ही सेंड जोन शर्च का कब्रिस्तान भी है इस चर्च के चारों बहुत सी हर्याली च्छाई होई है उचे इस्तंब और विस्ष्ट शैली इसे सहर में एक लोगपरी प्रेटनिसल बना गया था इस युद्ध में पांडव जीत गए थे और उन्होंने अगले 36 साल तक हस्तनापूर पर राज किया था महावारत की अनुशार हस्तनापूर कौरबो की राजधानी हुआ करते थी आज यहां का राज महल खंडर पड़ा है हस्तनापूर में बहुत से बरेटक आते ह उन्हें यह जगह बहुत ही पशंद आती है नमबर टू पर है गांदी बाग गांदी बाग मेरट के सबसे पराने पार्कों मैंसे एक है जिसे इस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा इस्थापित किया गया था इसमें हर साम मीजिकल फांटेन सो लगता है इस पार्क में आप क प्रिकेट खेल सकते हैं और परवार के साथ प्रिकनिक मुनाने भी आ सकते हैं इसमें आम सहतूत और बास के पेड़ों के साथ साथ हर्याली च्छाई होई है इस पार का द्रश बहुत ही मनमुख है और अब नमबर बन पर है ऑगरनाथ टेंपल ऑगरनाथ मंदिर उत्रप्र के अधिकारी अपनी गुप्त बैटक किया करते थे यह मंदिल एक प्राजीन सिद्ध बीठ है तो चलिए अब देख लेते हैं मेरट में घूमने का बैस टाइम क्या है मेरट में घूमने का बैस टाइम नवंबर से फरवरी तक का है इस टाइम आप यहां पर करमी से बचकर स में आपका कुल खर्चा 3,000 रुपे पर पसंद के सम्तिंग आ जाएगा अगर आप लोग को यह वीडियो प्रसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी जरू सब्सक्राइब करें